मोती देने वाला पौधा घर में कैसे लगाएँ? ये है वैजयंती का पौधा। ये पौधा आपको ना फूल देगा और ना फल, पर देगा बहुत सारे खूबसूरत सफेद और काले मोती। इस पौधे को घर पर लगाना बहुत ही आसान है। वैजयंती का पौधा कटिंग यानी कि कलम से लगाया जाता है या फिर बीज से लगाया जाता है। मोती ही इस पौधे के बीज होते हैं। इस पौधे को पूरे भारत में कहीं पर भी उगाया जा सकता है, पर ध्यान रहे इस पौधे को ऐसी जगह लगाना चाहिए जहां इसको कम से कम तीन से चार घंटों की धूप मिलती रहे। वैजयंती का पौधा ज्यादा बड़ा नहीं होता, इसलिए इस पौधे को जमीन के अलावा गमलों में भी बड़ी आसानी से लगाया जा सकता है। पर अगर गमले का आकार चौदह इंच से बड़ा होगा तभी वैजयंती का पौधा ज्यादा मोती देगा। वैजयंती का पौधा वेल ड्रेन्ड सॉइल यानी कि अच्छी निकासी वाली मिट्टी में ही लगाना चाहिए, जिसमें पानी रुके ना। अगर आपकी मिट्टी में पानी रुकता है तो आप मिट्टी में रेत और गोबर की खाद मिला सकते हैं। ऐसा करने से जल की निकासी अच्छी बनी रहती है। वैजयंती के बीज बरसात के मौसम में लगाए जाते हैं और सर्दियों में इस पौधे पर मोती लगने शुरू हो जाते हैं। शुरुआत में जब पौधे पर मोती लगते हैं तो वो कच्चे होते हैं और उनका रंग भी हरा होता है, पर पकने के बाद मोतियों का रंग सफेद और काला होता रहता है। इन मोतियों की माला बनाने के लिए इनके अंदर छेद नहीं करना पड़ता, क्योंकि इन मोतियों में पहले से ही प्राकृतिक छेद मौजूद होता है। बस छेद के अंदर मौजूद बारीक सी धागे नुमा लकड़ी निकालनी होती है और ये मोती उपयोग के लिए बिल्कुल तैयार हो जाते हैं। और एक और खास बात, ये पौधा भगवान श्री कृष्ण का मनपसंद पौधा है। इसके मोतियों की माला भगवान श्री कृष्ण हमेशा पहना करते थे। ऐसी मान्यता है जिस भी घर में ये पौधा लगा होता है वहां कभी भी नकारात्मक ऊर्जा का वास नहीं होता। इस पौधे को घर पर लगाने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी सदैव प्रसन्न रहते हैं। और ऐसा भी कहा जाता है जो भी पुरुष या स्त्री इन मोतियों की माला को अपने गले में धारण करता है उन पर भगवान श्री कृष्ण जी की विशेष कृपा सदैव बनी रहती है। अगर आप फ्लैट में रहते हैं और आपके पास वैजयंती का पौधा लगाने के लिए बिल्कुल भी जगह नहीं है या आपके पास इस पौधे की देखभाल करने का समय नहीं है, तो आप वैजयंती माला हरिद्वार, मथुरा, काशी और अयोध्या जैसे धार्मिक स्थलों पर मौजूद पूजा सामग्री की दुकानों से खरीद सकते हैं। अगर आपके घर में वैजयंती का पौधा नहीं लगा हुआ है तो आप इसको अपने शहर की एक अच्छी नर्सरी से खरीदकर लगा सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों और परिजनों के साथ शेयर अवश्य करें ताकि उनको भी इस जानकारी का लाभ मिल सके। और अगर आप हमारे इस पेज को पहली बार देख रहे हैं तो अभी फॉलो जरूर कर लें ताकि आपको ऐसी ही जानकारी भरी वीडियोस हर रोज देखते रहने के लिए मिलती रहें। हम मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक पेड़ पौधे लगाते रहें और धरती को हरा भरा बनाए रखें। धन्यवाद।